हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ soft and healthy brown bread की रेसिपी। इसको cooker में बेक करने से पहले जान लेते हैं कि इसका आटा कैसे लगाएंगे। सबसे पहले मैंने एक मिक्सिंग बोल में लिया है एक कप गर्म दूध और इसमें डाल दिया है एक चम्मच भरकर ड्राई यीस्ट। इसको 10 मिनट तक एक्टिवेट होने देंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा। गेहूं का आटा मैंने लिया है दो कप और इसको छान कर लिया है। इसको भी मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ one and half teaspoon sugar और half teaspoon salt. Cooking oil मैंने डाला है टू टीस्पून। आप सरसों ऑयल छोड़ के कोई भी ऑयल ले सकते हैं और या फिर इसकी जगह आप बटर भी ले सकते हैं। फिर आटे को हम अच्छी तरह गूंध लेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगी तो इसमें और मिल्क ऐड कर सकते हैं। आटे को मैंने मिक्स करने के बाद निकाल लिया है चॉपिंग बोर्ड पे। अब इसको मसल मसल के इस तरह से गूंध लेंगे। अगर ये इस तरह से बोर्ड में चिपकने लगे मसलते टाइम तो हल्का सा हाथ में ऑयल लगा लीजिए और इसको अच्छे से मसल मसल के चिकना कर लीजिए। जितने अच्छे से आप आटे को मसल मसल के चिकना कीजिएगा उतना अच्छा जो है आपका bread बन के तैयार होगा। तो ये देखिए आटे को हमने चिकना कर लिया है और इसको इस तरह से गोल कर लेंगे, यानी पोटली बनाकर इसको वापस से उसी बोल में रख देंगे जिसमें मैंने आटे को गूंधा था, और उसमें रख के इस पर से थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। अब आटे के ऊपर ऑयल को ग्रीस कर लेंगे और इसको कवर करके रखेंगे आधे घंटे के लिए। वैसे आपकी मर्ज़ी, आप इसको आधा घंटा रखना चाहें आधा घंटा रखिए या फिर पूरे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। तो मैंने इसको खमीर होने आधा घंटा रखा, फिर भी ये डबल हो गया है। फिर से इसको एक बार और चिकना कर लेंगे अच्छी तरह। फिर से हाथों में हल्का सा ऑयल लगा लीजिए, तब ये अच्छे से चिकना होगा। आप पानी भी लगा सकते हैं। इसको मिलाने के बाद एक बार इसमें पंच लगा के इस तरह से फैला लेंगे और इसको एकदम टाइटली रोल कर लेंगे। इसको अच्छी तरह रोल करने के बाद bread वाले टिन में डाल दीजिए। तो मैं इसमें bread वाले ट्रे का यूज़ करने वाली नहीं हूँ, मैं इसको बनाने वाली हूँ सिल्वर के डब्बे में। ये वाला डब्बा आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा आठ से दस रुपये का। तो ये देखिए मैंने इसको इस तरह से रोल कर लिया है। अब इसको रख देंगे ट्रे में। अगर आप bread टिन यूज़ कर रहे हैं तो उसमें पहले ऑयल से ग्रीस कर लीजिए, उसके बाद अगर बटर पेपर है तो उसको लगा लीजिए। तो मैं यूज़ कर रही हूँ सिल्वर पेपर का। तो मैं इस brown bread को बनाने वाली हूँ सिल्वर के डब्बे में, इसलिए मैंने इसको ग्रीस कर लिया है। और जो आटा मैंने रोल करके रखा था इसको इसमें डाल देंगे और इसके ऊपर से इसके ऊपर से मिल्क को ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास वाइट तिल है तो उससे भी इसको डेकोरेट करना चाहें तो कर सकते हैं, जिसे बेक होने के बाद दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप इसको तुरंत बेक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा फूलेगा नहीं। और अगर आप इसको इस तरह से ढक कर रख दीजिएगा आधे घंटे के लिए तो ये अच्छी तरह फूल जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो मैंने फिर से इसको आधे घंटे का रेस्ट दिया है और फिर से मैंने इस पर से मिल्क को ग्रीस कर दी हूँ। और फिर मैंने लिया है cooker, जिसमें स्टैंड लगाकर bread रख दी हूँ सिल्वर पेपर के डब्बे में करके। इसके ऊपर से मिल्क ग्रीस करने का मकसद ये है कि अच्छा सा कलर आता है जब आप इसको cooker में या फिर पतीले में बेक करते हैं तो।
cooker में से
आपको सीटी और रबड़ निकाल लेना है। एक बार और मैंने इसके ऊपर मिल्क ग्रीस कर लिया है। आप इसको 35 से 40 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर बेक कर 35 मिनट तक मैंने इसको बेक किया और खोल कर देखी तो ये बेक हो चुका है, बट ऊपर में कलर नहीं आया। फिर से मैंने cooker का ढक्कन बंद किया और पाँच मिनट तक हाई फ्लेम, मतलब हाई से थोड़ा सा कम फ्लेम पे इसको और बेक करी। पर हाँ, जले ना, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और ये देखिए इसमें कितना अच्छा सा कलर आ गया है। फिर इस bread को ठंडा करके इसका पीस बना लीजिए और आप देख सकते हैं ये चारों तरफ से अच्छी तरह बेक हुआ है, बिल्कुल भी कहीं से जला नहीं है। तो बस इस bread को ठंडा करके काट लीजिए और इसको फ्रिज में एक हफ्ते तक स्टोर कर सकते हैं। पर मुझसे तो वेट हुआ नहीं, मैं इसको गर्म में ही काट ली। आपको ये video कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कोई भी रेसिपी चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए ताकि मैं आपके लिए वह रेसिपी लेकर आऊँ। तो मिलती हूँ इसी तरह के आसान और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, bye bye and take care.